आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friend, प्रश्न है क्रोमोसोम तथा क्रोमेटिड में क्या अंतर है? आइए इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं। तो जो क्रोमोसोम होते हैं वह कैसे होते हैं? वह धागे की तरह होते हैं। धागे की तरह संरचना होती है जो कि जो हिस्टोन प्रोटीन रहता है, जो हिस्टोन प्रोटीन रहता है उस हिस्टोन प्रोटीन के आपस में कसकर जो कुंडलित, आपस में कसकर कुंडलित जो डीएनए रहता है उसके समान दिखाई देते हैं। यानी कि जो क्रोमोसोम्स धागे की तरह संरचना है जो हिस्टोन प्रोटीन के आपस एक हिस्टोन प्रोटीन के आसपास एक कसकर कुंडलित एवं जो डबल फंसे हुए जो डीएनए रहते हैं, यानी कि जो डबल रहते हैं, इस प्रकार की जो रचना रहती है डीएनए की, यानी कि यह जो रहती है डबल वह, ठीक है। और जो क्रोमेटिड रहते हैं, जो क्रोमेटिड रहते हैं वह कैसे होते हैं? वह थ्रेड जैसे होते हैं। दो थ्रेड जैसी रचना होती है, किसकी होती है? क्रोमेटिड की, ठीक है। जो क्रोमेटिड होते हैं उनकी। तथा जो क्रोमोसोम होते हैं, जो क्रोमोसोम होते हैं उनका जो डीएनए रहता है, क्रोमोसोम में डीएनए की सबसे घनीभूत, घनीभूत संरचना होती है, ठीक है। और जो क्रोमेटिड होते हैं, जो क्रोमेटिड होते हैं उनमें जो डीएनए रहते हैं उसकी कैसी संरचना होती है? उसकी होती है अपरिवर्तित, अपरिवर्तित संघनित, ठीक है, अपरिवर्तित संघनित संरचना होती है। तो यह मुख्य अंतर थे क्रोमोसोम तथा क्रोमेटिड में। धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।